हिटलर को आखिर यहूदियों से ऐसी क्या दूस्मनी थी कि उसने 6 साल में 60 लाक लोगों को मार डाला। चली जानेंगे इस वीडियो में वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे। 1933 में जर्मनी की सत्ता पर काबिज हुए एडॉल्फ हिटलर ने यहां एक नसलवादी समराज बनाया। उसके लिए यहूदी इंसानी नसल का हिस्सा ही नहीं थे। इसी वज़े से यहूदीयो को खत्म करने का सिलसला मई से पॉलेंड में खुले औस्विच कंसंट्रेशन कैम्प से सुरू हुआ था। औस्विच कैम्प यानि मौत का दूसरा ना। पॉलेंड में इस कैम्प में धर्म, नसल, विचारधारा और सारेरी कमजोरी के नाम पर लाखो लोगों को गैस चेमबर में भेज दिया जाता था। अगर आप इसके बारे में और कुछ जानते हो तो हमें चैट सेक्शन में लिखकर जरूर बता सकते हैं।